हेलो एवरीवन, जैसा कि हमने पिछले पार्ट में human circulatory system के टू कंपोनेंट्स के बारे में जाना था, ब्लड और ब्लड वेसल के बारे में, आज जो है हम तीसरे कंपोनेंट के बारे में बात करेंगे, जो है हमारा heart.
जैसा कि हमें मालूम है, heart जो है हमारे शरीर का बहुत ही इम्पोर्टेंट अंग है। हमारा heart जो है वो प्रेजेंट होता है हमारी चेस्ट कैविटी में, दोनों फेफड़ों के बिल्कुल सेंटर में, और स्लाइटली जो है झुका हुआ होता है बाईं साइड को।
heart का साइज जो है वो हमारी मुट्ठी के आकार जितना होता है।
heart का वजन जो है अडल्ट्स मैन में 250 से 350 ग्राम का होता है, जबकि heart का वेट जो है अडल्ट वुमेन्स में 200 से 250 ग्राम होता है। heart की स्टडी को क्या बोलते हैं? Cardiology. Cardio mean heart, logy mean study.
Second important fact about heart is मानव हृदय जो है वो एक मिनट में 72 बार धड़कता है।
नंबर थ्री इज़ प्रत्येक धड़कन में मानव हृदय जो है वो 70 मिली रक्त पंप करता है। इस तरह 72 धड़कनों में 5 लीटर रक्त पंप करता है। फोर्थ पॉइंट इज़ हृदय शरीर से जो है अलग होने के बाद भी धड़कता रहता है जब तक इसे पर्याप्त मात्रा में क्या मिलती है? ऑक्सीजन, क्योंकि इसका खुद का क्या होता है? इलेक्ट्रिक इम्पल्स होता है। ये खुद जो है इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेट कर सकता है। फिफ्थ पॉइंट इज़ heart की धड़कन का रुकना जो है वो कार्डियक अरेस्ट कहलाता है। ईसीजी क्या है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। यह जो है एक टेस्ट है जिसके द्वारा हम heart की फंक्शनिंग को चेक कर सकते हैं by measuring the electrical activity of the heart. Heart की वॉल जो है तीन लेयर से मिलकर बनी होती है। Number one is epicardium, outermost layer, myocardium means middle layer, and third one is endocardium, inner layer.
Heart जो है चारों तरफ से एक लेयर से घिरा रहता है जिसे एपिकार्डियम बोलते हैं। यह जो है heart को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है।
मायोकार्डियम जो है heart की मिडल लेयर है। यह जो है मस्कुलर लेयर है जिसमें इनवॉलेंट्री स्ट्रेटेड कार्डियक मसल पाए जाते हैं। यह जो है अलाउ करती है heart की contraction. Endocardium is inner most layer, it consist of tissues. यह जो है heart के चैम्बर्स को रेखाबद्ध करती है और वाल्व्स तथा heart के चैम्बर को सुरक्षा प्रदान करती है।
So we can say that epicardium is a visceral layer of serous pericardium जो कंप्राइज्ड करती है मीजोथीलियल सेल और फैट और कनेक्टिव टिश्यू। मायोकार्डियम जो है वो मसल लेयर है हार्ट की, जो कंप्राइज करती है कार्डियोमायोसाइट्स कार्डियक मसल। ठीक है, मायोकार्डियम जो है वो अलाउ करती है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट।
एंडोकार्डियम जो है इनर मोस्ट लेयर है हार्ट की, यह जो है कंप्राइज्ड करती है एंडोथेलियल सेल और layer of sub endocardial connective tissue. Heart जो है कंटिन्यूसली सिकुड़ता और फैलता रहता है। इस प्रक्रिया को करके हृदय जो है रक्त नलिकाओं के हेल्प से रक्त को शरीर के सभी भागों तक भेजता रहता है। अब जो है हम जानेंगे कि हार्ट किस तरह से कार्य करता है, Working of heart. हार्ट जो है दो भागों में बंटा होता है, एक राइट साइड एक लेफ्ट साइड। लेफ्ट और राइट साइड का ब्लड एक दूसरे के साथ मिक्स ना हो, इसके लिए दोनों पार्ट जो हैं डिवाइड होते हैं सेप्टम के द्वारा।
हार्ट का इनर पार्ट जो है डिवाइड होता है चार चैम्बर्स में, right atrium and right ventricle, left atrium and left ventricle.
Atrium को हिंदी में आलिंद कहते हैं और वेंट्रिकल को निलय।
हार्ट जो है कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स करता रहता है to receive blood in and pump out the blood.
Atrium जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं ब्लड को रिसीव करने के लिए और वेंट्रिकल जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं ब्लड को पंप आउट करने के लिए। Now types of blood received. जो राइट एट्रियम होता है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है हमारी बॉडी से, जबकि जो लेफ्ट एट्रियम होता है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है हमारे फेफड़ों से।
डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में जो है कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है, जबकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन की। Now the blood pumped out. जो राइट वेंट्रिकल होता है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप करता है लंग्स के लिए, और जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप करता है पूरे शरीर के लिए।
Now this is the labelling diagram of human heart that show different parts of heart. जो ब्लड वेसल शरीर का कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड हार्ट में लेकर आती है उनको वेन्स कहते हैं।
कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड को हार्ट तक जो है दो वेन लाती है। जो वेन ऊपर के बॉडी हिस्सों से कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड को हार्ट में लाती है उसे सुपीरियर वेना कावा कहते हैं, और जो हमारे निचले बॉडी पार्ट से कार्बन डाइऑक्साइड युक्त ब्लड को हार्ट तक लाती है उसे इंफीरियर वेना कावा कहते हैं।
पूरे शरीर में घूमकर लौटा हुआ अशुद्ध रक्त जिसमें ऑक्सीजन भी सम्मिलित होती है वापस आकर हार्ट के राइट एट्रियम में जमा हो जाता है। किसकी हेल्प से? सुपीरियर वेना कावा की हेल्प से और इंफीरियर वेना कावा की हेल्प से। जब राइट एट्रियम पूरी तरह ब्लड से भर जाता है तो अशुद्ध रक्त जो है ट्राइकस्पिड वॉल्व की हेल्प से राइट वेंट्रिकल में आ जाता है।
राइट वेंट्रिकल से जो है यह अशुद्ध ब्लड पल्मोनरी आर्टरी के जरिए हमारे राइट और लेफ्ट फेफड़े में चला जाता है। जो हमारे फेफड़े होते हैं उन्हीं में इस अशुद्ध ब्लड का जो है शुद्धिकरण होता है। शुद्धिकरण मीन्स जो ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो बाहर निकल जाती है और जो ऑक्सीजन होती है वो ब्लड के साथ पूरी तरह घुल जाती है। फिर क्या होता है, जो हमारे फेफड़ों द्वारा शुद्ध किया गया ब्लड होता है वो चार पल्मोनरी वेन्स के द्वारा हमारे हार्ट के लेफ्ट एट्रियम में पहुँच जाता है। अब ब्लड जो है वो लेफ्ट एट्रियम में आ गया। फिर क्या होता है, जो हमारा लेफ्ट एट्रियम होता है वो सिकुड़ता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है। लेफ्ट एट्रियम के सिकुड़ने से क्या होता है, जो शुद्ध ब्लड होता है वो मिट्रल वाल्व के थ्रू हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाता है। जब शुद्ध रक्त जो है हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाता है तो लेफ्ट वेंट्रिकल सिकुड़ना मीन्स कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू कर देता है। फिर जो है शुद्ध रक्त जो है अरोटा में और अरोटा से जो सब ब्रांचेस निकली होती है वहाँ पहुँच जाता है और इन्हीं सब ब्रांचेस और अरोटा की हेल्प से ब्लड जो है हमारे शरीर के प्रत्येक हिस्से में चला जाता है। इस तरह से ब्लड सर्कुलेशन की यह प्रोसेस जीवन भर चलती रहती है बिना रुके या बिना थके।
ब्लड फ्लो की डायरेक्शन को ठीक रखने के लिए हार्ट के दोनों ओर वाल्व्स होते हैं। Number one is tricuspid valve, जो प्रेजेंट होता है हमारे राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में। दूसरा जो है वो है माइट्रल वॉल्व, जो प्रेजेंट होता है लेफ्ट साइड में। एक वाल्व जो है वो वेंट्रिकल और आर्टरी के बीच में होता है, जिसे हम पल्मोनरी वाल्व कहते हैं। और एक वाल्व जो है वो लेफ्ट साइड में पाया जाता है, जिसे एओर्टिक वाल्व कहते हैं।
हमारा हृदय जो है डबल सर्कुलेशन करता है, मीन्स दोहरा परिसंचरण, जिसमें क्या होता है, हमारा हृदय रक्त को हृदय से बाहर भेजने के लिए क्या करता है, प्रत्येक चक्र में दो बार पंप करता है और रक्त जो है दो बार हमारे हृदय में आता है, जिसे हम क्या कहते हैं, दोहरा परिसंचरण।
Now what is blood pressure या रक्तदाब। ब्लड प्रेशर जो है ऐसा प्रेशर है सर्कुलेटिंग ब्लड का जो लगता है ब्लड वेसल के विरुद्ध। ब्लड प्रेशर जो है टू टाइप का होता है। Number one is systolic pressure, number two is diastolic pressure. Systolic को प्रकुंचन दाब बोलते हैं और डायस्टोलिक को अनुस्थिलन दाब। जो सिस्टोलिक प्रेशर है वो हार्ट की कॉन्ट्रैक्शन से रिलेटेड है, जबकि जो डायस्टोलिक प्रेशर है वो हार्ट की रिलैक्सेशन से रिलेटेड है। सो सिस्टोलिक प्रेशर और डायस्टोलिक प्रेशर के बीच क्या डिफरेंस हुआ? सिस्टोलिक प्रेशर जो है वह फेज़ है हार्ट बीट की जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है और पंप करता है ब्लड इनटू the aorta, जबकि डायस्टोलिक प्रेशर जो है वह फेज़ है हार्ट बीट की जब हार्ट क्या करता है, रिलैक्स करता है, मीन्स फैलता है और अलाउ करता है चैम्बर्स को टू फिल विद ब्लड। जो डायस्टोलिक प्रेशर होता है वो इंक्रीज करता है pressure in the arteries, whereas जो डायस्टोलिक प्रेशर होता है वो आर्टरीज में जो है ब्लड प्रेशर को लो करता है। एक सामान्य मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? 120 mm टू 80 mm पारा।
ब्लड प्रेशर को जो है हम एक डिवाइस के ज़रिए मेज़र करते हैं जिसे हम स्फिग्मोमैनोमीटर कहते हैं।
Heart के चार इंपॉर्टेंट फंक्शन कौन-कौन से हैं? नंबर वन is, यह जो है ऑक्सीजन युक्त ब्लड को हमारे बॉडी के सभी पार्ट्स तक पहुंचाता है। नंबर टू इज़, यह जो है हार्मोन्स और अदर वाइटल सब्सटेंसेस को हमारे पूरे शरीर तक पहुंचाता है। तीसरा फंक्शन जो है हार्ट का, यह रिसीव करता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को और उसे ऑक्सीजनेशन के लिए हमारे लंग्स तक पहुंचाता है और कैरी करता है मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट हमारी बॉडी से। हार्ट जो है मेंटेन करता है ब्लड प्रेशर। एक और टर्म जो है वो आपको याद रखनी है कि कार्डियक साइकिल या हृदय चक्र क्या होता है। हृदय चक्र जो है क्या होता है? वन कंप्लीट हार्ट बीट होती है जब सभी चैम्बर जो है कॉन्ट्रैक्ट या रिलैक्स करते हैं एक बार।